Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का एक और बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है the sun, the moon and the earth. जी हाँ दोस्तों, फाइनली आपको याद होगा कि लेक्चर नंबर जो वन था, यानी कि इसके पहले के चैप्टर का, माफ करना, तो हमारा जो चैप्टर नंबर वन था जिसका नाम था how season occurs part one, उसको हमने एक ही लेक्चर में कंप्लीट कर दिया था। उसका सिर्फ एक ही लेक्चर है, तो जो आपने प्रीवियस डे पे देखा होगा Geography का जो लेक्चर आया होगा वो सिर्फ एक ही लेक्चर है और वो एक ही लेक्चर में हमने पूरे चैप्टर को कंप्लीट किया है। तो अगर आपने नहीं देखा इसके पहले का चैप्टर, चैप्टर नंबर वन, तो प्लीज जाइए जरूर से देख लेना, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, बहुत अच्छे से हमने एक्सप्लेन किया हुआ है। ठीक है, तो आज हम सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे और सेकंड चैप्टर का आज हम देखने वाले पहला लेक्चर। तो चैप्टर के बारे में अगर थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू बोलूं कि यहां पे हम लोग को क्या पढ़ना है कि सन क्या होता है, earth क्या होता है, ऑब्वियसली थोड़ा बहुत चीजें तो आपको पता है, मून क्या होता है, लेकिन ये तीनों में कनेक्शन क्या है। जैसे कि आपको पता है कि मून कैसे earth के अकॉर्डिंग घूमता है, उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी है यहाँ पे। फिर सोलर एक्लिप्स, आपको पता है ग्रहण लगता है, सूर्य ग्रहण, तो सोलर एक्लिप्स हो गया, चंद्र ग्रहण, लूनार एक्लिप्स जिसको बोलते हैं, तो ये सब चीज एग्जैक्टली कैसे होता है ये हम लोग इस चैप्टर के अंदर स्टडी करने वाले हैं। लेकिन हम लोग लेक्चर बाय लेक्चर पढ़ेंगे। तो आज का जो लेक्चर है सिर्फ इंट्रोडक्शन लेक्चर है, जिसमें हम लोग बहुत सारी चीज ऐसी बताएंगे कि मून earth के ऑर्बिट में कैसे घूमता है, उसका ऑर्बिट कैसा होता है, ये सभी चीज आज डिस्कस करेंगे। तो आज जो है एकदम कंसेप्चुअल लेक्चर है, बेस है, तो आज एकदम एंड तक देखना, अच्छे से देखना, तभी आपको समझ में आ जाएगा। और उसके बाद जो लेक्चर नंबर टू आएगा उसमें और ज्यादा डिटेल में जाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, शुरुआत करेंगे, लेकिन इसके पहले एक और चीज जो हमेशा मैं बोलता हूं, that is playlist में हमारे साइंस एंड मैथ्स का कंप्लीट सिलेबस हमने अपलोड करके रखा हुआ है, तो प्लीज चेक करते रहना। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नए ज्वाइन करते हैं, नए नए सब्सक्राइबर्स हैं, तो उनको शायद पता नहीं है कि मैं उनको बता दूं एक चीज कि यार हमने ना हमारे चैनल के अंदर ऑलरेडी आपका साइंस एंड मैथ्स का सिलेबस बहुत पहले ही कंप्लीट करके रख दिया था, तो आपके लिए हर एक चीज अवेलेबल है। हिस्ट्री भी स्टार्ट हो चुका है, बहुत सारे चैप्टर्स हमने बना दिए हैं, Geography भी स्टार्ट हो गया, एक चैप्टर कंप्लीट हो गया, तो ऐसे बहुत सारी चीजें जो है आपको देखने मिलेगी आगे जाके, एंड आप लोग कंटिन्यूसली चेक करते रहना। ठीक है, तो जरूर देखते रहना, वीडियो सेक्शन को कंटिन्यूस चेक करते रहो और हमारा प्लेलिस्ट को भी एक बार देख लेना कि कौन कौन से वीडियो वहां पे अवेलेबल है। साथ ही में सेकंड चैनल जो है हमारा जिसका नाम है जे आर टॉक्स, उसको भी देख लेना, बहुत अच्छा लगेगा आपको। एंड साथ ही में अगर आपने इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो नहीं किया है तो जरूर से कर लेना। तो चलिए आज के इस lecture video की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो टॉपिक है आज का वो है दोस्तों द मून्स मोशन। ठीक है, जो मून होता है दोस्तों उसका मोशन कैसे होता है, द मून्स मोशन. ओके, थोड़ा सा ध्यान से देखना ये टॉपिक को, क्योंकि देखो ये जो बेसिक चीज है, अगर आपको मत, सम, समझ में आ जाएगा कि मून एग्जैक्टली मोशन कैसे करता है, क्या उसका ऑर्बिट होता है, ये समझ में आ जाएगा, तो बाकी जो सोलर एक्लिप्स, लूनर एक्लिप्स जो पढ़ेंगे हम लोग अगले लेक्चर में, तो ये आपको और आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो ध्यान से देख लेना ये चीज। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं जो कि है यहाँ पे मून्स मोशन, तो जैसे कि आपको पता है कि हमारा earth सन के चक्कर काटता है, रिवॉल्यूशन करता है। जैसे मैंने एक चीज आपको बताया था पहले चैप्टर में, earth जो है खुद भी घूमता है यानी कि रोटेशन भी करता है और वो सन के आसपास भी चक्कर काटता है यानी रिवॉल्यूशन भी करता है। सेम उसी प्रकार जो हमारा मून होता है ना, वो भी क्या करता है, सन के चक्कर, earth के चक्कर काटता है। तो लेट्स सपोज एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं कि ये क्या है, मेरा एक earth है, ठीक है ना। मेरा एकदम राउंड नहीं बन रहा है, ठीक है, थोड़ा और कोशिश करता हूं राउंड बनाने का। अर्थ हमारा गोल होता है ऐसा लोग बोलते हैं, लेकिन एग्जैक्टली गोल नहीं होता है, जियोइड शेप का होता है। जियोइड मतलब बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा शेप है, खाली हम लोग बोलने के लिए उसको गोल बोलते हैं, लेकिन ऐसा एग्जैक्टली है नहीं ना, ठीक है ना। ये चीज आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये और हम लोग कभी और डिस्कस करेंगे। समझ लो ये हमारा अर्थ है, थोड़ा सा गोल बन गया अभी मेरा, ये क्या है, मेरा अर्थ है, ठीक है। अब अर्थ ये जो है ना, इसमें जो मून होता है ना हमारा, वो क्या होता है, ये एक चक्कर काटता है। जैसे कि हमारा अर्थ जो है वो सन के चक्कर काटता है, लेकिन वो चक्कर जो काटता है ना वो एकदम सर्कुलर नहीं काटता है, एकदम गोल नहीं काटता है, वो थोड़ा सा टेढ़े में काटता है, यानी एलिप्टिकल ऑर्बिट में काट, आ, ये करता है, ठीक है। तो मैं इसका शेप बना दूं नॉर्मली, तो इस प्रकार से जो है वो दोस्तों चक्कर काटता है, ठीक है। इस प्रकार से थोड़ा वो जो है वो चक्कर काटता है। और ये जो ऑर्बिट है ना, यानी कि समझ लो इधर मेरा मून है, ये क्या है, मेरा मून है, ये क्या है, मून, ठीक है। तो आपको नजर आएगा कि समझ लो ये हमारा अर्थ है, तो मून क्या होगा, इसके आसपास, अर्थ के आसपास ऐसे चक्कर काटता है। और ये जो ऑर्बिट है ना, ये जो रास्ता है ना काटने का, चक्कर काटने का, उसको हम लोग बोलते हैं एलिप्टिकल ऑर्बिट। क्या बोलते हैं दोस्तों, एलिप्टिकल ऑर्बिट। ये जानकारी के लिए आपको मैं बता रहा हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या बोलते हैं, एलिप्टिकल ऑर्बिट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपको याद रखना है। तो लोग क्या सोचते हैं, लोग ऐसे बनाते हैं, समझ लो ये अर्थ है और ये ऐसा बनाते हैं कि मून ऐसा चक्कर काटता है, यानी ये अर्थ और ये मून ऐसा चक्कर काटता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। यानी रियलिटी में देखा जाए तो मून इस प्रकार से चक्कर काटता है, जिसको हम लोग एलिप्टिकल ऑर्बिट जो है वो कहते हैं। समझ में आ रहा है दोस्तों, इतना आपको समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि मून के बारे में और क्या इंफॉर्मेशन है और हमारा जो मून का मोशन है वो किस प्रकार होता है। तो एक चीज मैंने बता दिया कि जैसे अर्थ हमारा घूमता था वैसे मून जो है हमारा वो भी क्या करता है, अर्थ के चक्कर काटता है। और एक चीज जो है दोस्तों कि हमारा जो मून है वो भी सेम अर्थ के प्रकार ही एक्टिविटी करता है। जैसे कि हमारा अर्थ जो है खुद ही गोल घूमता है और वो सन के अराउंड भी रिवॉल्व करता है, सेम उसी प्रकार मून जो है ना वो भी यहाँ पे खुद ही रोटेट होता है एंड रोटेट होते होते वो अर्थ के भी रिवॉल्यूशन करता है, यानी अर्थ का भी परिक्रमा करता है, यानी कि राउंड राउंड घूमता है एलिप्टिकल ऑर्बिट में। इसीलिए हमेशा हम एक चीज नोटिस करते हैं कि इसका जो फेज है ना वो हमेशा हमको दिखाई देता है। यानी कि क्यों दिखाई देता है, एक रीजन है उसके लिए कि जैसा हमारा मून है ना अर्थ के अकॉर्डिंगली वो चक्कर काटता है। क्यों चक्कर काटता है? क्योंकि वो बहुत स्लो घूमता है, ठीक है। और इतना स्लो घूमता है कि यार ये जो मून है ना ये अर्थ के जब चक्कर काटेगा तो सिर्फ उसको एक दिन लगता है, 24 घंटे लगते हैं, और उसी हिसाब से वो रोटेट भी होता है। यानी कि इन शॉर्ट में बात करूं कि अर्थ के स्पीड के हिसाब से वो क्या है, घूमता है। तो इसीलिए हमेशा मून जो है हमें एक ही जगह पे दिखता है ज्यादातर, कि यानी कि उधर से उगा एंड इधर डूबा, इधर से उगा इधर से डूबा, ऐसा एक ही जैसा दिखता है, ठीक है ना। ये इसके पीछे एक रीजन है, ठीक है ना। तो एक रीजन ये भी है कि जो मून होता है वो हमेशा सन के आ, आ, मतलब अर्थ के अराउंड में रिवॉल्व करता है एंड सन के आ, आसपास अर्थ हमारा चक्कर काटता है। तो जैसे जैसे अर्थ अपना मूव करेगा, जैसे जैसे अर्थ जो है वो मूव करेगा, क्योंकि मैंने आपको कल के दिन यानी कि जो पहला चैप्टर था इसका हाउ सीजन अकर्स का, उसमें मैंने आपको पूरा कंसेप्ट बताया था कि अर्थ सन के आसपास कैसे चक्कर काटता है। अगर आपको याद होगा ना तो आपने जरूर से ये चीज समझ पा रहे होंगे जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके लिए मैं बोलता हूँ लाइन वाइज चैप्टर देखोगे तो ज्यादा समझ में आता है, ठीक है ना, क्योंकि हर चीज इंटरकनेक्टेड होता है। तो जैसे हमारा अर्थ सन के चक्कर काट रहा था, ठीक है ना, समझ लो एक इमेजिनेशन सिचुएशन बता रहा हूं, फॉर एग्जाम्पल कि हमारा ये क्या है, सन है, ठीक है ना। अब ये जो सन है इसके चक्कर कौन काट रहा है यहाँ पे, इसके चक्कर काट रहा है यहाँ पे earth, ठीक है ना, ये हमारा earth है, चक्कर काट रहा है, किसके चक्कर काट रहा है, सन के चक्कर काट रहा है। और ये earth के भी चक्कर कौन काट रहा है, ये मून काट रहा है। समझ में आ रहा है? तो हमारा ये earth है, ये मून है, यानी कि जैसा जैसा earth घूम रहा है उसके हिसाब से मून भी जो है वो earth के पीछे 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 वो भी घूम रहा है। समझ में आ रहा है? ये चीज क्लियर हो गया। यानी कि जैसा जैसा earth मूव कर रहा है, गोल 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 घूमते जा रहा है सन के अकॉर्डिंगली, वैसे हमारा मून भी उसके साथ साथ में घूमते जा रहा है और वो भी एक earth का चक्कर काट रहा है। करेक्ट है दोस्तों? तो ये जो टाइम लगता है ना वन रिवॉल्यूशन का, वो सेम होता है किसका, जैसे earth का एक रोटेशन का टाइम जितना होता है मून का भी उतना ही रोटेशन का टाइम होता है, ठीक है। लेकिन फर्क यह है कि जब earth सन के एक चक्कर काटता है तो उसको एक साल लग जाते हैं, खुद घूमता है तो 24 घंटे लगते हैं, ठीक है ना, earth खुद गोल गोल घूमता है तो 24 घंटे लगते हैं, लेकिन सन के पूरा चक्कर काटता है तो उसको एक साल लगते हैं, 365 डेज 6 आवर्स मैंने बताया था प्रीवियस चैप्टर के अंदर, ठीक है। लेकिन मून का एक फर्क है कि मून जो है earth का पूरा चक्कर काटता है और उसको एक दिन लगता है, ये फर्क है। समझ में आया? क्लियर डिफरेंस समझ में आ रहा है? तो ये एक चीज है। और इसका अगर ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन की मैं बात करूं तो एक और चीज मैं बता, बता रहा था आपको कि ये जो मून है ना, अगर मैं इसका क्या बात करूं ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन, ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन की अगर मैं बात करूं, थोड़ा सा समझने की कोशिश करो कि ये जो मून है, जैसे मैंने बोला कि ये कौन सा चक्कर काट रहा है, एलिप्टिकल ऑर्बिट में चक्कर काट रहा है। और एक और चीज होता है कि earth से मून का जो डिस्टेंस होता है ना ऑर्बिट का, ये जो रास्ता है उसका, यही रास्ते में घूमेगा वो, और कोई रास्ते में नहीं जाएगा। यानी कि ऐसा नहीं है कि वो कभी उधर चला गया, जैसे बॉल होता है तो किधर पे भी जा सकता है, ये, ये इसका एक रास्ता फिक्स होता है जो कि हमारे नेचर ने बनाया हुआ है। जैसे हमारा earth सन के जब चक्कर काटता है तो एक ऑर्बिट में काटता है। आपने देखा होगा ना, 8 प्लैनेट है हमारे, पहला मर्क्यूरी है, वीनस है, earth है, मार्स है, जब जुपिटर है, सैटर्न है, ऐसे बहुत सारे प्लैनेट है। तो कभी भी देखा है कि वो प्लैनेट आपस में टकरा रहे हैं? क्यों? क्योंकि उनके बीच में बहुत गैप भी है और वो अपने रास्ते में ही ट्रैवल करते हैं, यानी दूसरे के रास्ते में नहीं आएंगे, वो अपने रास्ते में ही ऑर्बिट में उनका जो रोड बनाया हुआ है, ये ऑर्बिट मतलब क्या एक तरीके से रोड है, उनका जो रोड बनाया हुआ है उसी में घूमेंगे और किसी के रास्ते में नहीं आएंगे। जैसे वो आपने देखा होगा कि जो रेसर्स होते हैं, जब वो भागते हैं, रनिंग रेस होता है जब ये, ठीक है ना, रेसिंग इवेंट होता है, तो उसमें लाइन खींची हुई रहती है, क्या कि अपना अपना जो रेसर होगा, जो दौड़ने वाला होगा, वो अपने अपने लाइन के अंदर ही भागे। सेम इसी प्रकार ये जो earth होते हैं या फिर जो भी प्लैनेट्स होते हैं उनका एक लाइन सिस्टम होता है, ऑर्बिट जिसको बोलते हैं। तो इसका भी एक ऑर्बिट है, मून भी जो है इसका भी ऑर्बिट है, ये ऑर्बिट के हिसाब से घूमेगा। और एक और चीज कि earth से मून का जो डिस्टेंस है ना, यानी हम पृथ्वी पे खड़े हैं और मून का जो डिस्टेंस है वो चेंज होता रहता है। क्यों चेंज होता रहता है? क्योंकि समझ लो earth पे हम लोग यहां पे है, समझ लो earth पे मैं यहां पे खड़ा हूं, तो यहां से मैं जब मून को देख रहा हूं तो मुझे नजदीक दिखाई देगा, लेकिन ये मून धीरे धीरे इधर भी आएगा, तो बाई चांस मून इधर आ गया तो यहां से डिस्टेंस देखो कितना लंबा हो गया, अब यहां से यहां दूर हो गया, फिर एक टाइम आएगा कि यहां पे आ जाएगा। तो बेसिकली अगर मैं बात करूं कि earth का मून से सबसे लॉन्गेस्ट डिस्टेंस जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे एपोजी, ठीक है ना। क्या बोलते हैं, एपोजी बोलते हैं, जो कि कितना होता है, लगभग चार लाख सात हजार किलोमीटर, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूं four lakh seven thousand kilometre हमसे दूर है, और इसको क्या बोलते हैं हम लोग, एपोजी। आपने सुना होगा, एक पिक्चर भी बनी है उसमें ये एपोजी का बहुत जिक्र हुआ है, एपोजी, पेरीजी, ठीक है ना। तो याद रखना, एलिप्टिकल ऑर्बिट का जो सबसे लंबा डिस्टेंस है earth से मून का, एलिप्टिकल ऑर्बिट की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, रास्ते की बात कर रहा हूं, मून की बात नहीं कर रहा हूं। तो जो रास्ता है सबसे लंबा जो दूरी होगा उसको बोलते हैं हम लोग एपोजी। क्या रहेगा वो, चार लाख सात हजार किलोमीटर दूर रहेगा। समझ में आ गया। वैसे ही earth से सबसे नजदीक जो रास्ता है मून का, ठीक है ना, यहां तक समझ लो आता है, तो सबसे नजदीक जो रास्ता है इसको बोलते हैं हम लोग पेरीजी। क्या बोलते हैं, पेरीजी बोलते हैं, जो कि कितना है दोस्तों यहां पे लगभग तीन लाख छप्पन हजार, यानी three lakh fifty six thousand kilometre दूर है खाली। यानी कि दोनों को कंपेयर करोगे तो ये चार लाख है, ये तीन लाख है, यानी कि कहीं ना कहीं ये छोटा डिस्टेंस है, ये बड़ा डिस्टेंस है। आपको डायग्राम में भी मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूं तो आपको दिख रहा होगा। यानी कि आपको अगर कोई पूछता है कि मून का जो एलिप्टिकल ऑर्बिट है वो earth से कौन से साइड नजदीक आता है, कौन से साइड दूर आता है, तो आप क्या बोलोगे कि एपोजी जो है वो दूर है, पेरीजी जो है वो नजदीक है earth से, ऐसा आप बोल सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ रहा रहेगा, ठीक है। और जो चीज मैंने बोला कि ये जो मून का जो ऑर्बिट है ये earth से चेंज होता रहता है, हमेशा जो है चेंज होता रहता है, इसके लिए मून का जो शेप्स वगैरह है वो भी हमें क्या होते हैं, अलग अलग दिखाई देते हैं। समझ में आ गया, एपोजी और पेरीजी का फंडा आपको समझ में आ गया। एंड उसी रिलेटेड होता है हमारा मून्स का शेड या फिर वैक्सिंग या फिर वेनिंग बोल सकते हैं हम लोग। आपको पता है कि जो मून है वो कभी-कभी हमें फुल मून दिखाई देता है, ठीक है। तो उसके पीछे रीजन क्या है, फुल मून क्यों दिखाई देता है कि जब सन का लाइट मून के ऊपर पड़ता है और earth के ऊपर एट ए टाइम पड़ रहा है तो हमें जो मून का फेस दिखाई देगा वो पूरा दिखाई देगा। इसके पीछे रीजन आपको पता है, एक चीज में शायद आपको नहीं पता होगा तो मैं बता दूं कि जो मून होता है ना, मून चंद्रमा, उसमें हम लोग रात को देखते हैं तो लाइट जलता है, लाइट मतलब उजाला दिखता है ना। मून को हम लोग देखेंगे आज रात को, देखना अगर आप लोग मून को, तो मून को जैसे आप देखोगे तो मून हमें चमकदार दिखाई देता है। तो मुझे बताओ क्या मून के पास खुद का लाइट है क्या? मून के पास खुद का लाइट है क्या? नहीं। मून के पास जो लाइट आता है दोस्तों वो भी एक तरीके से समझो जैसे हमारे पास प्लैनेट होते हैं ना, ठीक है ना, जैसे प्लैनेट्स होते हैं, मून भी तो वही है ना यार। मून भी एक तरीके का क्या है, एक सेलेस्टियल बॉडी है। सेलेस्टियल बॉडी मतलब एक राउंड ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, जो कि earth के आसपास चक्कर काटता है, जिसको हम लोग सैटेलाइट बोलते हैं, earth का नेचुरल सैटेलाइट। लेकिन फर्क सिर्फ ये है कि मून के पास खुद का कुछ लाइट नहीं है, जो सन का लाइट मून तक टकराता है और वो रिफ्लेक्ट करता है earth के ऊपर, इसीलिए हमें मून जो है वो चमकता हुआ दिखाई देता है। ये रीजन है, हमेशा याद रखना, ठीक है, हमेशा याद रखना, ठीक है। खुद के पास लाइट नहीं होता है, वो लाइट क्या होता है, कोई भी ऑब्जेक्ट स्पेस में जो प्रेजेंट है उसके पास खुद की लाइट नहीं होती है। जितने भी चीजें होती है सब डार्क चीज होती है मोस्टली देखा जाए तो, ठीक है, सब सब डार्क ऑब्जेक्ट होते हैं। लेकिन चमकते क्यों है, दूर से हम earth से जब देखते हैं तो चमकते क्यों है, क्योंकि यार उसके ऊपर सन की लाइट जो है वो टकरा रही होती है और वो रिफ्लेक्ट हो रही होती है हमारे earth तक और हमारी आंखों तक, ताकि हम जब देखते हैं उसको तो हमें वो जो चमकता हुआ दिखाई देता है। तो सेम उसी प्रकार यहाँ पे जो मून का जो फेज होता है ना, वो क्या होता है नॉर्मली, कि जिस वक्त यहां पे जब मून के ऊपर पूरा का पूरा लाइट पड़ रहा होगा तो वो क्या रहेगा, फुल मून डे रहेगा। और जिस वक्त जब मून का शैडो या फिर मून का शैडो बोल सकते हो या फिर मून का लाइट नहीं पड़ रहा होगा, सन का लाइट नहीं पड़ रहा होगा मून के ऊपर, तो वो क्या रहेगा, न्यू मून डे, यानी कि एक तरीके से पूरा अंधकार हो जाएगा और आपका जो चंद्रमा हो जाएगा वो छुप जाएगा। और उस चीज को हम लोग अमावस्या भी बोलते हैं शायद, ठीक है ना, पूर्णिमा एंड अमावस्या। तो जो फुल मून डे होता है वो होता है पूर्णिमा होता है, फुल मून डे हर फिफ्टीन डेज पे चेंज होता है, ठीक है ना। इसके पीछे पूरा कॉन्सेप्ट है, लेकिन अभी वो अभी नहीं पढ़ना है आपको क्योंकि ये चैप्टर में नहीं दिया, वो पूरा डिटेल में नहीं दिया है, बस आपको जानकारी देने के लिए थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू दिया है कि क्या होता है, ठीक है, क्या होता है नॉर्मली जब earth का जो पूरा का पूरा जब सन का जो लाइट है मून के ऊपर पड़ता है और एक तरीके से earth के ऊपर पड़ रहा है तो हमें वो क्लीन दिखाई देगा, पूरा राउंड का राउंड दिखाई देगा, गोल सर्कुलर दिखाई देगा मून, तो उसको बोलेंगे फुल मून डे यानी कि पूर्णिमा। और जब वो लाइट नहीं पड़ेगा उसके ऊपर तो हमें अंधकार दिखाई देगा, यानी मून नहीं दिखाई देगा एक तरीके से, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे दोस्तों, उसको हम लोग बोलेंगे न्यू मून डे यानी कि अमावस, यानी कि अब जो है वो चंद्रमा पूरा ढक चुका है और उसके बाद आ जाएगा हम लोग का वापस से चंद्रमा धीरे धीरे कटना शुरू होकर बड़ा होते जाएगा। और ये फिफ्टीन डेज का प्रोसेस होता है, ठीक है। और ये शायद आपने एट्थ में पढ़ा होगा या फिर सेवेंथ में, सॉरी आप माफ करना, आप लोग तो खुद सेवेंथ में ही हो, एट्थ में नहीं, मुझे लगता है सेवेंथ में ही एक चैप्टर है साइंस की मैं बात कर रहा हूं, एक सब्जेक्ट है साइंस में, तो वहां पे शायद आपने पढ़ा होगा, क्योंकि मुझे एक्जैक्टली याद नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने साइंस में ये चीज पढ़ाया हुआ है, जब मैंने लेक्चर्स आपके कंप्लीट किए थे ना तभी ये चीज मैंने पढ़ाया हुआ है, तो ये चीज मुझे लग रहा है हंड्रेड परसेंट कि आपके साइंस में हुआ रहेगा, खासकर सेवेंथ की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक बार जरूर चेकआउट कर लेना कि कौन से चैप्टर में, पूरा डिटेल आपको पता चल जाएगा। और अगर आप चाहते हो कि यार पूरा मैं फेज वाइज पढ़ाऊं, क्योंकि Geography में आपको दिया नहीं है, बस इतना जानकारी देने के लिए बोला था तो वो मैं दे रहा हूं, लेकिन अगर आप चाहते हो कि अलग से भी मैं आपको ना मून का फेजेस कैसे फॉर्म होते हैं वो अगर बताऊं तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताइएगा, कमेंट करके बताओ, तो मैं साइंस का जो फंडा सीरीज है ना उसमें अलग से मैं वीडियो बना दूंगा कि how the moon phases occurs, कैसे कैसे आता है, ये मैं अलग से पढ़ा दूंगा, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल में जितना है आपकी Geography के अंदर वो मैं पढ़ा चुका हूं, ठीक है। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है कैसे होता है ये चीज आपको समझ में आ गया। और कुछ जानकारी है यहाँ पे अगर मैं बात करूं, ठीक है, थोड़ा सा और जानकारी है वो मैं दे देता हूं आज के इस लेक्चर में, फिर उसके बाद हम स्टॉप करेंगे। तो ये है दोस्तों एक डायग्राम मुझे बनाना पड़ेगा, उसके हिसाब से मैं आपको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूं मून और earth के बारे में, ठीक है ना, मून और earth के बारे में। और जो भी चीज मैं लिखाता हूं दोस्तों या फिर ड्रॉ करता हूं, अगर आपको ऐसा लगता है कि इंपॉर्टेंट है तो जरूर से आप नोटबुक में नोट डाउन कर, कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। एक छोटा सा डायग्राम और है यहाँ पे मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। लेट्स सपोज, लेट्स सपोज यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दो, लेट्स सपोज कि ये क्या है, मेरा earth है, ये क्या है दोस्तों, मेरा earth है, ठीक है। अब ये जो earth है हमारा, अब यहां पे क्या होगा, सन होगा, समझ लो, थोड़ा बड़ा बना देता हूं, this is my sun. Earth के ऊपर फॉर एग्जांपल क्या है, एक इसमें सन है और मून के डायरेक्शन से मेरे पास, समझ लो एक डायरेक्शन ये मून है मेरा, एक यहां पे मून है, ठीक है ना, एक यहां पे मून है और एक यहां पे मून है। मैंने चारों दिशाओं में, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ जो भी होगा, चारों दिशाओं में मैंने क्या कर दिया है, मून जो है बना दिया है। अब एक चीज है यहां पे, अगर मैं एक लाइन खींचने की कोशिश करूं, फॉर एग्जांपल एक लाइन खींचने की कोशिश करो, यहां पे थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़ेगा आपको उसके लिए, ठीक है ना, थोड़ा टेढ़ा हो गया, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, समझ लो यहाँ पे मून है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ एंगल्स बन रहे हैं। अगर आप ये लाइन देखोगे, एक्सिस बना दिया मैंने, चारों दिशाओं में क्या है, मून है, ऊपर नीचे मून है, सबसे टॉप पे कौन होगा, सन होगा ऑब्वियसली, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप कुछ देखोगे तो कुछ एंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ये जो है ये एक एंगल बन रहा है किसका, 90 डिग्री का। मैथ्स पढ़ा है ना आपने, मैथ्स, यानी कि इतना जो एंगल है वो 90 डिग्री बन रहा है, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं और भी आप देखोगे कि यहां से लेके यहां तक कंसीडर करोगे तो ये पूरा 180 डिग्री बन रहा है, ठीक है। फिर पूरा यहां से लेके यहां तक देखोगे पूरा तो ये कितना बन रहा है, 270 डिग्री बन रहा है। और ये पूरा कितना हो जाएगा, पूरा तो आप सभी को पता है 360 डिग्री होता है, तो वो लिखने की जरूरत नहीं। पूरा गोल सर्कल कितना होता है, 360 डिग्री होता है। एक क्वार्टर 90 डिग्री होता है, दूसरा क्वार्टर 180 डिग्री होता है, तीसरा क्वार्टर 270, पूरा मिला के इतना यहां से लेके यहां तक का एंगल 270 होता है, और पूरा अगर जोड़ दूंगा तो वो 360 हो जाएगा, यानी पूरा एक सर्कल बन जाएगा। समझ में आ रहा है? ये चीज आपने मैथ्स में बहुत बार पढ़ा भी होगा, मैंने पढ़ाया भी है, ठीक है ना, ये फिफ्थ सिक्स में ही हो गया होगा। समझ में आ गया, इतना आपको समझ में आ गया। अब फंडा ये है, फंडा ये है कि जब भी हमारा जो earth होगा, ठीक है, जब भी हमारा earth होगा और सन होगा तो ऑब्वियसली सन जो है वो अपना लाइट फेंकेगा, मतलब सनलाइट जो है वो तो आएगा ना, ये चीज तो आपको समझ में आ रहा है। तो एक चीज यहां पे समझ में आ, स, बा, बात कर लो यहां पे कि जब यहां पे मून जो होगा ना वो सन के अपोजिट जब साइड में होगा, ठीक है ना, यानी कि समझ लो ये मेरा मून है, ये क्या है, ये सब मेरे क्या है, मून है, ठीक है। तो यहां पे जो मून होगा, मून जो यहां पे है वो सन के अपोजिट साइड में, यानी कि इन शॉर्ट सन और मून के बीच में earth अगर आ रहा है, ये मेरा earth है, ठीक है, मार्कर एक सेकंड रुक जाओ आप लोग, ठीक है, एक सेकंड, देखो ये क्या है, मेरा earth है, ये मेरा क्या है, earth है, नीला नीला earth यही होता है ना। तो ये जो मेरा earth है अगर सन के बीच में आ रहा है, थोड़ा सा लॉजिकल सोचने की कोशिश करो, यहां पे आपको समझ में आ जाएगा, बहुत सिंपल है। सन जब लाइट फेंकेगा, सन जब लाइट फेंकेगा, मुझे एक चीज यहां पे क्लियर करना है यहां पे कि सन जब लाइट फेंकेगा दोस्तों, तो जब लाइट फेंक रहा है यहां पे, समझ लो ये लाइट फेंक रहा है, लाइट फेंक रहा है, लाइट फेंक रहा है, ठीक है ना, यहां पे लाइट आ रहा है, लाइट आ रहा है, लाइट आ रहा है, ध्यान से देखना, लाइट आ रहा है, तो ये ऊपर वाला पोर्शन में सबसे ज्यादा लाइट दिखेगा। जैसे मैंने आपको बताया था कि जब सन लाइट फेंकता है तो आधे earth के ऊपर लाइट दिखता है, उसके पीछे वाले earth के ऊपर लाइट नहीं दिखता है। तो जब ये सन लाइट फेंक रहा होगा तो ये जो रीजन है ये पूरा डे हो जाएगा, यानी कि दिन दिखेगा यहाँ पे ऊपर वाले शेड में। तो जब यहाँ पे दिन दिखेगा, यहाँ पे दिन दिखेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रात हो जाएगा, यहाँ पे रात हो जाएगा। समझ में आ रहा है? देखो थोड़ा सोचो, दिमाग लगाओ कि यहाँ पे जब सनलाइट फेंक रहा है तो यहाँ पे दिन हो जाएगा, यहाँ पे रात हो जाएगा, और यही सनलाइट जो होगा दोस्तों ये आ रहा होगा, यही सनलाइट जो आ रहा होगा ये मून के ऊपर भी आएगा, ये मून के ऊपर भी आएगा, यानी कि लगभग जो आपका मून होगा ये भी क्या होगा, पूरा का पूरा आपको उजाला दिखाई देगा, यानी मून के ऊपर पूरा का पूरा लाइट पड़ रहा होगा और यही रिफ्लेक्ट करेगा आपके earth के ऊपर। तो फॉर एग्जाम्पल यहां पे आपका क्या है, नाइट है, ये वाले पोर्शन में आपका नाइट है, तो ये नाइट पोर्शन में अगर कोई इंसान खड़ा है और वो मून को देख रहा होगा तो उसको क्या दिखाई देगा? चमकता हुआ गोल गोल मून दिखाई देगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो इसीलिए जब ऐसा कंडीशन होता है कि जब सन अपना लाइट फेंकता है, फिर वो earth के ऊपर जब टकराता है और उसी के अपोजिट में, सामने सामने एग्जैक्टली सामने अपोजिट में जब मून होता है तो उसके ऊपर जब लाइट पड़ता है और अगर हम वो, वो टाइम पे मून को देखते हैं तो वो कौन सा टाइम होता है? फुल मून डे। क्या होता है? फुल मून डे होता है। बहुत सिंपल सा फंडा है यार, क्या होता है? फुल मून डे होता है, यानी कि हम लोग को पूरा का पूरा मून जो है वो दिखाई दे रहा है। क्यों मून पूरा दिखाई दे रहा है यार? इधर से देखोगे तो वो पूरा गोल ही दिखाई देगा ना, क्योंकि लाइट उसके ऊपर डायरेक्टली सन का पड़ रहा है। समझ में आ रहा है? और हम लोग जब earth के रात के साइड से जब देखेंगे तो हम लोग को क्लियर दिखाई देगा। समझ में आया इतना फंडा? अब उसका उल्टा, अब जो है इसका उल्टा थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करो, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करो। अब यहाँ पे एक फंडा है कि जैसे मैंने बताया कि सन जो है, अब इसको भूल जाओ, ये मून का काम खत्म। जब उसके अपोजिट में यहां पे जब मून था 180 डिग्री पे जब मून था, तो अभी समझ में आ गया आपको क्या हुआ, फुल मून डे आ गया। अब लेकिन अब ऐसा होता है कि जब सन के एकदम सामने ही, सन के यहां पे ही मून है, ये भी मून है ना मेरा, ये क्या है, ये भी मून है, तो सन के सामने जब मून है तो ये जो लाइट जब पड़ रहा होगा सन का, सन का जब लाइट मून के ऊपर पड़ रहा होगा तो ये जो पोर्शन होगा यहां पे क्या दिखाई देगा, सन का, मून का लाइट दिखाई देगा, यानी चमकेगा। लेकिन हम यहां पे है ना, हम तो earth के यहां पे प्रेजेंट है, तो हम जब earth के यहां पे प्रेजेंट है और हम यहां से जब मून को देख रहे होंगे तो हमें तो सिर्फ ये वाला पोर्शन दिखाई देगा, और यहां पे क्या है, अंधेरा। यहां पे क्या है दोस्तों, डार्क है ना। क्यों डार्क है, थोड़ा सा देखो, समझने की कोशिश करो। यहां पे तो डार्क है ना, क्योंकि सन का जो लाइट था वो यहां पे आया तो यहां पे उजाला है, यहां पे मून चमकेगा, लेकिन हम तो यहां से ये वाला पोर्शन दिखेगा, हमको जो मून है वो सिर्फ ये वाला पोर्शन दिखेगा जो कि डार्क दिखाई देगा, तो हमें मून जो है वो दिखाई देगा ही नहीं। इसीलिए ये जो टाइप का मून रहेगा जो हम लोग earth से देखेंगे उसको हम लोग बोलेंगे न्यू मून डे। क्या बोलेंगे, न्यू मून डे। और इसका मतलब क्या होता है, अमावस, यानी कि हम लोग को वो जो मून है वो दिखाई नहीं देगा, अंधेरा दिखाई देगा, ज्यादा अंधेरा दिखाई देगा आसमान में रात के टाइम। समझ में आया? ये एक रीजन है। और उसके बाद जो बचे हुए दो पोजीशन है, एक ये पोजीशन है और एक ये पोजीशन है, तो ये क्या है, क्वार्टर पोजीशन है, यानी कि ये 90 डिग्री पे ये आ गया और 270 डिग्री पे ये आ गया, तो यानी कि ये फर्स्ट क्वार्टर, फर्स्ट क्वार्टर मतलब पहला क्वार्टर, पहला क्वार्टर मतलब 90 डिग्री, और ये पहला, दूसरा और तीसरा क्वार्टर, या इसको बोलेंगे हम लोग थर्ड क्वार्टर, ठीक है ना, इसको हम लोग ऐसे याद रखते हैं, थर्ड क्वार्टर। तो पहला क्वार्टर और थर्ड क्वार्टर में सिर्फ चांसेस यही रहेगा कि जो मून होगा वो पार्शियल दिखाई देगा, यानी कि शेप्स जो होते हैं वो धीरे धीरे कट जो होते हैं वो दिखाई देते हैं। तो ये जो पहला क्वार्टर होता है उसको हम लोग बोलते हैं वेनिंग मून, ठीक है ना, एक नाम है, लिख देता हूं मैं, waning, waxing and meaning, waning नाम सुना है ना। तो ये जो पहला क्वार्टर पे जो मून दिखाई देगा वो क्या रहेगा, यहाँ पे आधा रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या दिखाई देगा, वेनिंग मून, और यहाँ पे क्या दिखाई देगा, वैक्सिंग मून, क्या दिखाई देगा? वैक्सिंग मून। और यही पूरा फंडा है किस चीज का दोस्तों, यहाँ पे मून के अलग-अलग फेजेस का। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। और यही था दोस्तों हमारे आज का वीडियो बनाने का मकसद, जिसमें हम आपको पूरा का पूरा डिटेल बता सके किसका, सन के बारे में, मून के बारे में, earth के बारे में, जो भी सिस्टम है इसके अंदर अलग-अलग चीजें। और उम्मीद करता हूं शायद इसके पहले और इससे बेहतर तरीके से और कोई नहीं बता पाया होगा दोस्तों। तो मैंने अपना पूरा एफर्ट्स डाल दिया है, पूरा एक तरीके से बोलते हैं जान लगा दिया है आपको समझाने के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ दोस्तों आज का जो लेक्चर है मैं समाप्त करता हूं, क्योंकि खत्म नहीं हुआ है, टेंशन मत लो, आज का लेक्चर समाप्त हुआ है, लेकिन इसमें बहुत सारे टॉपिक्स बचे हुए हैं, ठीक है ना। एक टॉपिक ये बचा हुआ है कि इतना तो आपने समझ लिया, ठीक है, मून कैसे आ रहा है, earth के ऊपर कैसे दिख रहा है, अलग-अलग पोजीशन से earth के ऊपर से मून कैसा दिखता है, ये आपको समझ में आ गया, कौन से एंगल पे क्या दिखता है। लेकिन अब दो राज और छुपे हुए हैं कि यार सोलर एक्लिप्स यानी चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, लूनार एक्लिप्स कैसे होता है यार, इसके पीछे क्या राज है, क्या माजरा है यार, ये हम लोग समझाएंगे आपको लेकिन अगले लेक्चर में। तो आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि आज हमारा पहला ही लेक्चर था और बहुत सारी चीजें ऑलरेडी पहले लेक्चर में हमने कंप्लीट कर दी है। तो बस आज के लिए इतना ही, जल्द लेकर आऊंगा लेक्चर नंबर 2 जिसमें हम लोग सोलर एंड लूनार एक्लिप्स के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में जो भी हम लोग वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.